हलो फ्रेंड्स कुकिंग विद लव एंड लाइफ स्टाइल में आप सभी का स्वागत है आज हम लोग बनाएंगे हेल्दी और टेस्टी आलू चना चांट तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए हमने एक कटोरी काले चने लिए हैं जिनने रात भर पानी में सोक कर लिया है यह अच्छे से फूल गया हैं अब इन्हें हम बॉइल कर लेंगे कुकर में चने डालेंगे एक कटोरी पानी डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे अब इन्हें हम बॉइल कर लेंगे कुछ मसाले ले लेते हैं एक चम्माश सेंधा नमक स्वादा नुसार नमक ले लेंगे दो चम्माश भुनी विधनिया दो चम्माश आमचुर पाउडर दो चम्माश भुना हुआ जीरा और दो चम्माश चार्ट मसाला दो टमाटर ले लेंगे दो प्याज ले लेंगे चार हरी मिर्च, थोड़ा साहरा धनिया और एक नीम्बू इन सबी चीजों को हम बारी काट लेंगे कटा हुआ प्याज, टमाटर, बारी कट हुए हरी धनिया और हरी मिर्च दो उबले हुए आलू ले लेंगे, जिनने हम बारी काट लेंगे और उबला हुआ चना, जिसका एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है एक बाउल ले लेंगे, जिसमें चने डालेंगे उबला बारी कटा हुआ, आलू डालेंगे प्याज डाल लेंगे बारी कट हुआ टमाटर बारी कट हुई हरी मिर्च भुना हुआ धनिया पाउडर बुना हुआ जीरा पाउडर चाट मसाला पाउडर स्वादा नुसार नमक थोड़ा सेंधा नमक जिससे हमारी चाट को थोड़ा सा अलग सा फ्लेवर मिले यह आम चूर पाउडर है जिससे हमने थोड़ा सा पाई डाल कर घोल लिया है इससे भी डाल देंगे और नीमू का रस अब इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब धनिया डाल कर इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमारी चाट बनकर रेडी है हम इसे बाउल में सर्व कर लेंगे अब हमारी चाट खाने के लिए बिलकुल तयार है देखे कितनी यम्मी लग रही है और यह वाकई खाने में भी इतनी ही टेस्टी है प्लीज आप मेरी रेसिपी को जोड़ ट्राइ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बिताइएगा कि आप चाट कैसी लगी और रेसिपीट जाने के लिए प्लीज मेरी चाट को लाइक करिये सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके मुझे बताइए थाइंक यू सो मच